सत श्री अकाल दोस्तों, मैं लवजीत सिंह आप सबका स्वागत करता हूं YouTube channel good boy में। आज हम इंस्टॉल करेंगे विंडोज़ 10 के ड्राइवर। तो यहाँ पर देखिए, मैंने अभी नई विंडो ही इंस्टॉल की है। तो मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है ड्राइवर टैलेंट वर्जन 8। तो यहाँ पर हमने इसे इंस्टॉल कर लेना है। इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर एक्सेप्ट कर देना है और हमें इंतज़ार करना है जब तक ये 100% नहीं होता है। 100% होने के बाद यहाँ पर स्टार्ट की ऑप्शन आएगी, पर हमने इसे स्टार्ट नहीं करना है, इसे ओपन फाइल लोकेशन कर देना है। और अब हम इसे करेंगे एक्टिवेट। यहाँ पर फिक्स पे क्लिक करना है और ड्राइवर टैलेंट का जो सॉफ्टवेयर है इसे कॉपी या कट कुछ भी जो भी आप करना चाहते हैं कॉपी करके उस ड्राइव में पेस्ट कर देना है। यहाँ पर आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हुआ होगा सी ड्राइव में। तो ये देखिए, इसके बाद ये एक्टिवेट हो जाएगा। तो इसे स्टार्ट कर देना है। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि अगर आप कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपने जो है डिफेंडर को टर्न ऑफ कर देना है विंडोज़ 10 में, क्योंकि कई सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो वायरस होता है उनमें, तो वो इंस्टॉलेशन सही प्रकार से नहीं होती है। तो यहाँ पर हम इसे स्टार्ट कर देते हैं। इस सॉफ्टवेयर में वायरस नहीं है, मैंने इसलिए इसे टर्न ऑफ किया है डिफेंडर को। यहाँ पर देखिए ये प्रो वर्जन है, तो इसे स्कैन कर देना है। तो हमारी जो विंडो है वो सारी स्कैन होनी शुरू हो जाएगी। इसके लिए आपको इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी, तो आपने इंटरनेट जो है ऑन कर लेना है, क्योंकि ये ऑनलाइन ड्राइवर जो आपके मदरबोर्ड के हिसाब से है उसी हिसाब से ही आपको ये प्रोवाइड करेगा कि कौन से ड्राइवर जो हैं वो चाहिए मदरबोर्ड को। तो आपने इंटरनेट जो है चालू कर लेना है। तो हम बात कर रहे थे कि कई सॉफ्टवेयर जो होते हैं इंस्टॉल और एक्टिवेट होने के लिए वायरस को डिटेक्ट कर लेते हैं और वो अच्छे तरीके से इंस्टॉल नहीं हो पाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि मेरा जो स्कैनिंग शुरू हो चुकी है, तो स्कैन होने के बाद वो ड्राइवर जो आपको चाहिए आपके मदरबोर्ड के लिए, वो सभी के सभी ड्राइवर जो होते हैं वो सामने लिस्ट में आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए जो जो ड्राइवर मिसिंग है, motherboard, display adapter, sound, video, HDMI repair करने हैं, ड्राइवर इंस्टॉल हुए हैं पर वो लेटेस्ट वर्जन नहीं है जो सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो इसने क्या किया है, वो सभी के सभी ड्राइवर जो हैं वो रिपेयर में डाल दिए हैं। तो हम यहाँ पे रिपेयर करने के लिए इसे क्लिक करेंगे। कितने एमबी के होंगे, 200 एमबी का है जो sound, video and game controller, और यहाँ पर सभी को हम रिपेयर कर देंगे।
और ये डाउनलोड होना और इंस्टॉल होना ऑटोमेटिकली शुरू हो जाएगा। ये देखिए मदरबोर्ड का जो ड्राइवर है वो इंस्टॉल हो चुका है, सक्सेस आ रहा है। और डिस्प्ले अडेप्टर है उसके लिए क्या करना होगा, हमें रीस्टार्ट करना पड़ेगा सिस्टम को, तो इसलिए यहाँ पे रीस्टार्ट ऑप्शन आ रही है। यहाँ पर जो ड्राइवर हैं सभी इंस्टॉल हो चुके हैं और पीसी को रीस्टार्ट की ऑप्शन आ रही है। तो अभी मैं रीस्टार्ट करता हूँ, उसके बाद देखते हैं क्या होता है हमारे पास। ये देखिए मेरी जो स्क्रीन है वो भी डिस्प्ले जो है काफ़ी अच्छी दिख रही है और एचडी हो चुकी है। और अब देखते हैं हम फिर से स्कैन करके कि क्या हमारा कोई ड्राइवर जो है इंस्टॉल होने के लिए रह गया है या फिर कोई नई अपडेट आई हुई है। तो स्कैनिंग दोबारा से स्टार्ट की है मैंने। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास जो दो ड्राइवर हैं, नेटवर्क और लैन ड्राइवर, ये दोनों अपडेट मांग रहे हैं। तो हम अपडेट कर भी सकते हैं या फिर इसे रहने भी दे सकते हैं, क्योंकि हमारा जो नेटवर्क है वो काफ़ी अच्छा चल रहा है मेरा। तो अगर आप चाहें तो इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही। Thank you for watching.